फिर आप बोलेंगे जी, कि क्या खाएं क्या पीर, जो चीज फ्रिज में नहीं रखी हो, और जिसको पवन इसपर्ष भरपूर हुआ हो, और जिसको सूरी का प्रकाश भी बिल गया हो, उसको खाएं, मने हर चीज ताजा बनाके खाएं, फ्रिज में रखी हुई मत खाएं, फ् दूसरा एक नियम है, आयरवेद का नियम है, अस्टांग हिंदे का भी वो नियम है, और सभी रिशी ऐसा बोल कर गए है, कि जो जिन्दगी स्वस्त रखनी हैं तो ठंडा पानी मत पीजे, पानी गरम करके पीजे, कम से कम उतना गरम हो जितना गरम आपका शरीर है, क्योंकि पूरे तंत्र को व्यवस्तित रखता है, हलका गुणगुना पानी, ज्यादा गरम भी नहीं, ज्यादा ठंडा भीजे, दूसरा ये नियम है, तीसरा ये नियम है, कि आप जो भी खाना खाईए, ताजा खाईए, खाना चबा चबा के खाईए, क्योंकि भारत में चबाने का बहुत महत्तो है, यूरोप में नहीं है, यूरोप में क्या है ना ठंडी है, मैंने आपको बोला ना ठंडी है, तो ये जो जबडे है ना, ये फ्लक्सिबल नहीं, तो ज्यादा चबा नहीं सकते हैं, तो जो भी कुछ है जल्दी जल्दी निगल निगल के खाते हैं, हमारे तो जबड़े बहुत flexible है तो हमको तो चबा चबा के खाना है और यूरोप में एक और मुश्किल है कि उनके जो मसूरे हैं ना बहुत कड़े हैं और कड़े मशूरों को साफ करना वो ब्रश से ही संभव है हार्ड है बहुत तो ब्रश करते हैं आप मत उनकी नकल करिया आपके म इतने सॉफ्ट है कि थोड़ा भी ब्रश आला तिर्चा चल गया तो खूनी खून निकले तो उनकी नकल करके टूद ब्रश मत करिये फिर क्या करें दंतमंजन है हमारे पास और अगर ब्रश ही करना है तो नीम के दातों से अच्छा कोई नहीं क्योंकि उसके ब्रसल्स बहु बहुत सॉफ्ट है तो दातों करना शुरू कर दीजे दंतमंजन करिए तो दात अच्छे रहेंगे मसूले भी अच्छे रहेंगे पानी कभी भी ठंडा मत पीजिए तो दात सुरक्षित रहेंगे गलाभी सुरक्षित रहेगा पेट भी अच्छा है हमेशा गुपोना पानी पीजे. और आप तो अगर जयन देर मानते हैं, जयन धरम मानते हैं, तो आप जानते हैं कि ज़्यादा देर रखा हुआ पानी भी मन पीजे चैंट, क्योंकि उसमें जीव व Apps pizz, भानी नोति, तो ताजा पानी बना के पीटे रहेें, यूरोप में नहीं है और इतनी बार चबाईए जितने दात हैं आपके एक दिन सीशे के सामने खड़े होके अपने अपने दात गिंगे जाए किसी को 32 होंगे, किसी को 32 होंगे, किसी को 28 होंगे तो रूटी का ही खुपड़ा मुझ में डाला तो उतनी बार चबाईए जैसे 32 दावने तो 32 बार चबाईए 30 है तो 30, 28 है तो 28 खूब चबा के खाना खाईए आयरुवेट कहता है खाने को इतना चबाईए कि लार के साथ खाना मिले और पानी की तरह से उतर जाए तो जिन्दगी में कभी कोई बीमारी आने की संभावना नहीं फिर ऐसे ही नियमे एक छोटा सा कि पानी पीजिए तो घूट घूट भरके पीजिए जैसे गरम दूद पीते है वैसे पानी पीजिए सिप करके पानी पीजिए ताकि ज़्यादा लार शरीर में जाए लार जो है ना बाद पित कफतीनों को संतुलित रखती है तो घूट घूट पानी पीएंगे तो बहुत लार जाएंगी गट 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 पीएंगे तो बहुत थोड़ी सी जाएंगे एक स्वस्त मन शुको जिंदगी भर स्वस्त रहना हो तो हर दिन साड़े चार से पांच लीटर लार की आवश्र रखता है वो सिप करके ही संबब है और आप आज से ये शुरू करिए सिप करके पानी पीना तीसरे दिन से आपको रिजल्ट मिलेगा जिनको भी एडियों में धर्द है न तीन दिन में गायब हो जाए अगर घुटने में धर्द है न छे-साथ दिन में ठीक हो जाए कोई भी जॉइंट स्पेन है बारे तेरे दिन में चला जाए कितनी भी भेल कर संदिवात हो सिप करके पानी पीजे और एक सिप में उतना ही पानी लीजे एक चमच के बराबर उसको थोड़ी देर मुँ में घुमाईए फिर पीजे अगर आपका वजन बहुत बढ़ गया है तो महिने डेड़ महिने में ही पांच-छे किलो कम हो जाएगा अपने आप बिना कोई दवा खाए